मैं आज राच जल्दी आ जाओंगा, तुमसे मिलना चाहूंगा तुम्हारे पार्टी में जाने से परेड़ ठीक है डाड मिलते हैं ठीक है डाड, बाबाई हलो जांसू, कहां हो तुम? हाँ, यहां आ रही हो क्या? ओके एक मिनट चाहे डाड वापस आ गए मैं सेदा, हाँ, बोलो, यह आपके लिए मेरे लिए, किस ने भेजा? यह तुम मुझे नहीं पता मैम इसमें तो कोई नोट ही नहीं है, उसके बारे में मैं कुछ नहीं पता मैम ठीक है, थांकिय सो मच जांसू, मुझे किसी ने फूलो का बुके भेजा है और यह बहुत ही सुन्दर है, पर पता नहीं किस ने भेजा है मैं तो चौक गई हूँ मैं तो सस्पेंस से मरी जा रही हूँ, किस ने भेजा होगा यह? मैं भी, मैं तो मर ही जाओंगी जांसू यह पर इस ने भेजा हो तो ऐसा हो सकता है क्या? मुझे तो लगता है कैसा हो सकता है I hope for you आज की रात बहुत important है मेरे लिए भी और मेरे भाई और आसले के लिए भी उन दोनों के लिए ये कैसे important है शायद आज वो दोनों फिर से एक साथ हो जाए मैं तो पूरी कोशिश करूँगी कि ऐसा ही हो आज असलों को इतना खुबसूरत बनके आना चाहिए कि वो भाईया का दिल हमेशा के लिए जीत ले असल वैसे भी सुन्दर है हाँ वो तो है पर वो और भी सुन्दर देख सकती है एकदम अलग सबसे सुन्दर एक रानी की तरह है ना मुझे उसे तयार करना चाहिए था एदा तुम ये कैसे कर सकती हो कॉल करोगी और बोलोगी आज मैं तुम्हें सुन्दर बनाऊंगी नहीं अफकोस ऐसा नहीं है पर I guess मुझे पता है क्या करना है हलो हाई असलर कैसी हो तुम मैं ठीक हो एदाद तुम कैसी हो मैं भी ठीक हो मुझे एक फेवर चाहिए था पर प्लीज तुम मुझे मना मत करना हाँ बोलो न हम आज तुपैर में मिल सकते हैं अगर तुम बिजी ना हो तो वेल जांसु मेरे साथ स्टोर जाने वाली थी पर अब वो नहीं आ पाएगी और मैं अकेले मेरे बाल और मेक अप खुद नहीं कर सकती हूँ अगर तुम आओगी तो अच्छा रहेगा देखो प्लीज मना मत करना असलर हाँ पर मैं अभी बिजी हूँ एदा अगर मैं बाद में कॉल करो तो चनेगा हाँ ठीक है बाद में बात करते हैं वो आज दुनिया की सबसे सुन्दर लड़की लगेगी पर मेरे बाद तो ग्रेट है यार पर अब मैं तुम्हारे साथ पालर नहीं जा सकती उपस वो तो मैंने सोचा ही नहीं यार सॉरी वोटेवर आइओ तुम्हारा आइडिया काम कर जाए हाँ उम्मीद तो है